दोस्तों Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो टॉपिक है बहुत ही डेंजर टॉपिक है, बहुत ही अलग टॉपिक है। बहुत सारे बच्चे इसे सुनना पसंद करेंगे, बहुत सारे बच्चे इसे ऊपर ऊपर से उड़ा देंगे। पर मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप सच में दिल से अगर मेहनत करना चाहते हो, दिल से अगर चाहते हो कि आपको TOP करना है या तो आपको PASS करना है, तो प्लीज पूरा का पूरा वीडियो एंड तक सुनना। बहुत सारी प्लानिंग मैंने ऐसे क्या किया था मेरे ENGINEERING में जिसकी वजह से मैंने TOP किया था, सब चीजें मैं यहाँ पे वन बाय वन मैं आपको बताने वाला हूं। चलो सबसे पहले, हाँ, और एक और चीज की अगर आपको कुछ भी डाउट्स है, कुछ भी अगर आपको टॉपिक चाहिए तो आप प्रदीप सर के इंस्टाग्राम हैंडल पे आप उन्हें मैसेज कर सकते हो, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले किसी भी बच्चे को अगर समझो अगर आपको PASS होना है या तो आपको TOP करना है तो आपके पास एक पेज होना चाहिए। आप बोलोगे सर कौन सा पेज? आपके पास सबसे पहला पेज होना चाहिए एस। एस फॉर क्या होता है? एस फॉर सन होता है। एस फॉर सन मतलब सिलेबस। सिलेबस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है यार। सबसे पहला अपना अपना सिलेबस देख लो। सिलेबस बहुत सारे बच्चे मैं देखता हूं कि वो क्या करते पता है, बुक में बहुत सारे बुक में भी चीजें सिस्टमैटिक नहीं दी है, बुक में जो जो है वो सब सॉल्व कर देते हैं। ऐसा नहीं है यार, सिलेबस में जो चीजें पूछी है, अगर फॉर एग्जांपल अगर मैं differential equation of first order and first degree की बात करूं तो सबसे पहला स्टार्टिंग में जो टॉपिक है, अगर समझो वहां पे पहला टॉपिक अगर हमारे सिलेबस में देखोगे तो एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन है, तो उससे रिलेटेड आप दो क्वेश्चन सॉल्व कर लो अगर आप PASS होना चाहते हो। अगर आप TOP करना चाहते हो तो उससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस है वो आपको सॉल्व करना होगा, एटलीस्ट दो तीन क्वेश्चन सॉल्व करना होगा, बाकी क्वेश्चंस आपको देखना होगा। और जो PASS होना चाहता है बस वो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देख ले। और उसके पहले अगर आप चाहते हो कि बहुत अच्छे से सर मेरा बेसिक नहीं क्लियर है, सर मेरे को ट्वेल्थ में इतना ही परसेंट है, तो हमने लेक्चर्स बना दिया ना, सभी लेक्चर्स हमारे चैनल पे यार अपलोड है, आप उन लेक्चर्स को देखो। हाँ, लेक्चर्स देखते टाइम भी आपको किसी एक को ही फॉलो करना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे भी लेक्चर्स देख लिया, यहाँ पे भी लेक्चर्स देख लिया, फिर आप कंफ्यूज हो जाओगे। किसी एक को ही आप फॉलो करो, किसी एक ही चैनल को आप सिस्टमेटिक फॉलो करो सब्जेक्ट्स के लिए कि हाँ मैं ये सब्जेक्ट मैं इसी चैनल से करने वाला हूं, जिससे क्या होगा कि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आएगा। नहीं तो आप ये भी करोगे वो भी करोगे, आप पूरी तरह से कंफ्यूज हो जाओगे। और पहले लोअर लेवल से अगर आपको लग रहा है कि नहीं यार मेरा फॉर्मूले में प्रॉब्लम हो रहा है, फॉर्मूला आप अच्छे से कर लो। अब यहाँ पे होता है कि फिजिक्स के लिए सर मैं कैसे करूं, फिजिक्स के लिए कोई दिक्कत नहीं है। फिजिक्स के लिए आपको क्या करना है दोस्तों, बस दो दिन अच्छे से बैठना है, आराम से फिजिक्स का प्रिपरेशन होगा। फॉर एग्जांपल अगर समझो मेरे टोटल थ्री या चार या पांच मॉड्यूल है, मैं क्या करूंगा, समझो मॉड्यूल नंबर फर्स्ट, सबसे ज्यादा ध्यान डायग्राम प्रैक्टिस पे दे दो। डायग्राम अगर आपने सिस्टमेटिक तरीके से कवर कर लिया, अब डायग्राम अगर आपने अच्छे से कवर कर लिया, then final equation देख लो, ये पासिंग वालों के लिए। और जो प्रीवियस ईयर्स में चार से पांच बार पूछा गया है उसको आप क्या कर दो, अच्छे से दो तीन बार उसके मेन मेन पॉइंट्स को पढ़ लो।
देन यहाँ पे कहीं कहीं पे फिजिक्स में पूछा होगा, कहीं पे टाइप्स दिया होगा इसके ये टाइप्स है उसके टाइप्स है, वो दिमाग में बिठा सकता है, नॉर्मल बच्चा भी बिठा सकता है। अगर आप टॉप करना चाहते हो तो सिलेबस सामने रखो, प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सबसे पहले कवर कर लो, वहीं पे आपके बहुत सारे मार्क्स कवर हो जाएंगे। देन इसके बाद जो सिलेबस में अभी कौन सा टॉपिक बचा प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन करने के बाद, उस टॉपिक के भी थोड़े थोड़े पॉइंट्स देख लो, देखो आप टॉप करके आओगे। देन इसके बाद डायग्राम्स बहुत सिस्टमेटिक होना चाहिए। आप जब डायग्राम्स ड्रॉ कर रहे हो तो डायग्राम में सबसे पहले एग्जामिनर क्या चेक करता है, लेबलिंग। लेबलिंग आपका बहुत प्रॉपर होना चाहिए, अच्छे से आपके एरोज होने चाहिए। ऐसे एरो जब यहाँ पे आप लिख रहे हो तो ये एरो मैच होना चाहिए और उसको एक प्रॉपर बॉक्स बनाओ। देन इसके बाद अगर समझो आपका सब्जेक्ट केमिस्ट्री है तो सेम रूल आप फॉलो करके बी डबल ई के लिए क्या करना चाहिए, बी डबल ई सब्जेक्ट्स के लिए, जैसे कि अगर B double E subjects Mumbai वाले को अभी नहीं है, मुंबई वालों को ऑलरेडी हो चुका है, पुणे वाले को बी डबल ई सब्जेक्ट्स अभी आ गया है, तो आप अपने सिलेबस को रखो, उससे रिलेटेड कौन कौन से पॉइंट है, हर पॉइंट को आप कवर करते जाओ। अगर आपको बस पास होना है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस, उससे ज्यादा कुछ मत करो। न्यूमेरिकल सर कैसे हैंडल करें, जो प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस में जो न्यूमेरिकल पूछा है उस टाइप के न्यूमेरिकल का प्रैक्टिस कर लो। देखो बस डेटा का नंबर चेंज होगा, सेम टू सेम वही न्यूमेरिकल आएगा। करना क्या है, रोज आप दो से तीन घंटा टाइम दो। अगर आपको लग रहा है कि ये सब्जेक्ट हार्ड है, दो दो घंटे का टाइम दो। देन इसके बाद अगर आप, अगर आपको सब्जेक्ट्स है, जैसे किसी किसी को अगर समझो आ, आ, ये अपना सी प्लस प्लस है या सी है, सबको अलग अलग सब्जेक्ट्स है। अगर हम वही बात करें तो पीपीएस करके सब्जेक्ट्स है पुणे वालों को, तो आपको क्या करना है, आपके सब्जेक्ट्स में कौन सा मॉड्यूल आ रहा है, अगर कहीं से अगर आपको उस टॉपिक के अच्छे नोट्स मिल रहे हैं तो आप ले लो, उसे अच्छे से आप कवर कर लो। प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस कहीं से मिल रहा है तो आप उसे ले लो। तो यहाँ पे एक वर्ड अगर आप मेरा अगर जितने मिनट अराउंड मैंने तीन से चार मिनट जो चीजें बोली उसमें एक वर्ड बहुत बार बार रिपीट हो रहा है, क्या रिपीट हो रहा है, प्रीवियस ईयर्स। मैं मैंने अराउंड जब मैंने यूनिवर्सिटी में जब मैंने टॉप किया था तो उस टाइम पे भी मैं क्लासेस लेता था, रात के 10-10 बजे तक मैं क्लासेस लेता था। देन उसके बाद मैं अपना स्टडी करता था। बट मेरे टॉप करने के पीछे एक ही रीजन था, कंसिस्टेंसी। कंसिस्टेंसी बहुत ज्यादा मायने रखती है। ये जो मेरा वर्ड है सुनने में तो बहुत अच्छा लगता होगा, पर फॉलो करना बहुत डिफिकल्ट होता है। आज बहुत थके थके आते हैं, मुझे पता है असाइनमेंट लिखना पड़ता है, ये करना पड़ता है। देन उसके बाद कम से कम एक लेक्चर तो रेगुलर आपको करना चाहिए। एक लेक्चर्स घर पे आने के बाद रेगुलर करना चाहिए। कॉलेज में लग रहा है यार ये लेक्चर में टाइम पास हो रहा है, लिख लो असाइनमेंट, कोई दिक्कत नहीं है। बस उससे टीचर्स के ऊपर कोई बैड इंपैक्ट ना जाए। पता चला वो टीचर बहुत स्ट्रिक्ट है, तुम्हें बाहर कर दिया तो थोड़ा सा लास्ट में इंटरनल का दिक्कत हो जाएगा। और कॉलेज में, इंजीनियरिंग कॉलेज में इंटरनल बहुत मायने रखता है।
देन इसके बाद मैथ्स सब्जेक्ट का तो कल रात को एक वीडियो आया, आपने देखा होगा कि मैथ्स सब्जेक्ट्स में क्या करना चाहिए। अगर नहीं देखा तो प्लीज उस वीडियो को देख लो। मैथ्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर आप बहुत अच्छा स्कोरिंग कर सकते हो। तो वैसे ही अगर आपके जो भी अलग-अलग सब्जेक्ट्स हैं, आपको क्या करना है, ओवरऑल एक टाइम टेबल बनाओ और रोज मंडे, ट्यूसडे, वेनसडे, इस दिन अगर आप कॉलेज जा रहे हो तो कम से कम दो घंटा पढ़ने बैठो, टॉप भी कर लोगे, दो घंटा भी पढ़ने बैठोगे ना सुबह, और दो घंटा सुबह अगर समझो टाइम नहीं मिल रहा है, एक घंटा बैठो, रात को दो घंटा बैठो। रात को चाहिए तो मैं अब देखो एग्जाम आ रहा है तो दो से तीन घंटा बैठो। एंड देन इसके बाद जिस दिन छुट्टी है, जैसे कल फर्स्ट में था, कल अगर आपका वेकेशन था तो आपको क्या करना चाहिए था, पूरा दिन अच्छे से सुबह आराम से चाहिए तो लेट सो के उठ रहे हो कोई दिक्कत नहीं, आठ बजे तक नौ बजे तक उठ रहे हो कोई दिक्कत नहीं, पर उसके बाद पढ़ो। और साथ में देखो ये तो आप पढ़ रहे हो, यहाँ पे तो मार्क्स लेकर आ रहे हो, यहाँ पे मार्क्स लाने के साथ आपके अंदर स्किल भी लेकर आओ। उसके लिए हमारा प्रदीप गिरी जो चैनल है उस पर बहुत सारे इंटर्नशिप से रिलेटेड बहुत सारी चीजें दी जाती है। इवन हमारे इंस्टाग्राम हैंडल पे giri tutorials के वहाँ पे भी हम बहुत सारी चीजें कभी ना कभी जो स्टोरी ये सब में हम अपलोड करते रहते हैं, तो उसे भी आप फॉलो कर सकते हो जाके। और अगर आपको मुझसे कुछ पूछना है तो आप मेरा भी Instagram handle same Pradeep sir की तरह ही है, राहुल गिरी है बस वहाँ पे ट्रिपल थ्री फोर, तो उस पर आप जाके क्वेश्चंस पूछ सकते हो। तो इस तरह से अगर आप चीजों को फॉलो करोगे तो डेफिनेटली मैं बोल रहा हूँ कि आप टॉप करोगे। और जब पढ़ने को मन ना करे ना, तो अपने आजू बाजू आपने छोटे में क्या ड्रीम सोचा था, जब आप इंजीनियरिंग कॉलेज में आए थे तो आपने क्या ड्रीम सोचा था कि जैसे ही आप कॉलेज से निकलोगे तो कौन सी कार खरीदने वाले हो, जैसे ही आप कॉलेज से निकलोगे तो आपका प्लेसमेंट कौन से कंपनी में होना चाहिए और आपका पैकेज कितना होना चाहिए, वो सामने रख लेना। तो अपने आप एटलीस्ट पास होते जाओ और एक जो क्राइटेरिया ना फर्स्ट क्लास का वो मेंटेन रखते जाओ, तो आपको बहुत अच्छे जॉब मिलेंगे। वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।